कांस फिल्म फेस्टिवल 2022 में भारतिय सिलेब्स के चर्चे रहे भारतिय फिल्मों और डॉक्योमेंटरी से लेकर भारतिय कलाकारों के रेड कार्पेट लुक तक सब ने पूरी दुनिया को अच्रेक्ट किया लेकिन दिविका पादकॉन इन सब में आगे रही कांस के आखरे खुबसूरत लग रही है दिविका पादकॉन ने रेड कार्पेट के लिए अपने देशे लुक को चुना उन्होंने कांस की क्लोजिंग सेरमनी के लिए रफल्ड वाइट साडी को चुना दिविका पादकॉन की साडी को मशूर डिजाइनर अबुजानी संधीब खोसला न दिविका पादकॉन ने स्लीक बन किया हुआ था उन्होंने बहुत ही हलका मेकप किया हुआ था जो उनकी परफेक्ट खुबसूर्ती को दिखा रहा था बता दे की दिविका पादकॉन कांस के 75 एडिशन में 8 सदरस्यों वाली जियूरी में शामिल रही उन्होंने कांस में भारत को रिप्रेजेंट किया, बता दे की दिप्रिका पादिकोर्ण ने कांस की रेड कार्पिट पर लगवग हर दिन वॉक किया, वो अब फ्रांस से बहुत जल्दी भारत पहुचने वाली हैं